Hello friends, मैं हूं onkarjha, आप देख रहे हैं Tech With Onkar. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे जब हम लोग कोई फाइल अपलोड करते हैं ना, फाइल मतलब कोई इमेज अपलोड करते हैं ना, तो उसका प्रीव्यू हम लोग कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों होता क्या है कि हम लोग अपने फॉर्म में जो है इनपुट type file दे देते हैं, ठीक है, जिसे कि यूज़र जो इमेज को अपलोड कर सके। पर यूज़र हो सकता है कोई उल्टा सीधा मतलब कोई गलत इमेज डाल दे, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए जो हम लोग प्रीव्यू वाला सिस्टम लगा सकते हैं, ठीक है। अगर मैं एग्जाम्पल दिखाऊँ तो एग्जाम्पल को इस तरीके का देखिए, यहाँ पर जैसे मैं क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे साथ में एक पॉपअप आया, यहाँ पे मुझे सिलेक्ट करना है कोई इमेज, तो मैं इस इमेज को सिलेक्ट किया, यहाँ पे देखिए ये इमेज आ गया, ठीक है। अगर सपोज करिए मेरा जो इमेज है वो गलती सिलेक्ट हो गया, ठीक है, तो उसके लिए क्या करेंगे, फिर से इस पर क्लिक करेंगे तो हम दूसरा इमेज सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का सिस्टम आप कैसे बना सकते हैं, बहुत ईजी है बनाना, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पर वीडियो स्टार्ट करने पर दो रिक्वेस्ट है, ठीक है। पहला रिक्वेस्ट है कि अगर आप कोई कस्टम वेबसाइट बनाना चाहते हैं, खुद का कोई कस्टम वेबसाइट बनवाना चाहते हैं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा बात ये कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तभी कभी चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। इस पेज को करते हैं बंद और यहाँ पर करने वाले हम लोग कोडिंग, ठीक है। यहाँ पे हम पेज खोल लिया, यहाँ पे हम जो बेसिक सा चीज़ होता है वो बेसिक स्ट्रक्चर लिख लिए। यहाँ पे एक फॉन्ट डाल दिया, पॉपिंस नाम का एक फॉन्ट ऐड कर दिया, और यहाँ पे मार्जिन पैडिंग 0 दे दिया हमेशा की तरह। और यहाँ पे एक बाय डिफॉल्ट हम एक कलर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, जो कि हम रूट में सेव करके रखें एक वेरिएबल में, सी नाम का एक वेरिएबल में हम एक कलर यूज़ कर रहे हैं। और उसका जो विड्थ है वो 100% कर दिया और हाइट जो है 100 VH, ठीक है। और डिस्प्ले फ्लेक्स करके उसका जो आइटम अलाइन है वो सेंटर कर दिया और फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे मुझको फ्लेक्स डायरेक्शन करने का जरूरत है तो फ्लेक्स डायरेक्शन हटा लेते हैं, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर दिए ताकि मैं जितना भी आइटम बॉडी में रखे वो सब का सब जो सेंटर में आए, तो ठीक है। स्टार्ट करते हैं कोडिंग आज का। तो यहाँ पर डिव क्लास करके एक रैपर बनाते हैं, पहले रैपर नाम का एक क्लास WRAPPER wrapper, हम क्या यहाँ पे जो है एम को कॉपी कर लेते हैं और इसके अंदर क्या करेंगे, इसके अंदर एक फॉर्म बनाते हैं। इस फॉर्म के पहले क्या करते हैं, यहाँ पे एक h1 डालते हैं, h1 में लिख देते हैं हम लोग क्या लिखें, JavaScript upload files, upload your files, spelling गलती हो गया, बाद में एक बार में सबको स्टाइल कर देंगे आराम से। तो यहाँ पे पहले एक फॉर्म बनाते हैं हम लोग, फॉर्म, और यहाँ पे एक इनपुट देंगे। इनपुट टाइप होगा हमारा फाइल्स, टाइप होगा फाइल। यहाँ पे इसको एक क्लास दे देते हैं, क्लास क्या दे, इनपुट करके क्लास दे देते हैं। और यहाँ पे लिखते हैं ऑन चेंज, ऑन चेंज में तो यहाँ पे हम ऑन चेंज का मतलब क्या है कि यहाँ पे हम JavaScript को कॉल करेंगे, ठीक है। JavaScript मतलब क्या बोल रहे हैं कि जैसे इसमें कोई चेंज तुमको मिले तो एक फंक्शन चला दो पी नाम का, और इसमें एक आर्ग्यूमेंट डाल देते हैं नाम का क्या, इवेंट। इसमें एक इवेंट नाम का आर्ग्यूमेंट डाल दिया है। अब क्या करना है हम लोग को सिंपल, अब यहाँ पे अगर रिफ्रेश करें तो यहाँ पे कुछ खास आउटपुट मिलने वाला है नहीं, यहाँ पे कुछ इस तरीके का आउटपुट है, ठीक है। यहाँ पे डॉट रैपर को स्टाइल कर लेते हैं, डॉट WRAPP या डॉट रैपर। इसका बैकग्राउंड होगा वाइट, पैडिंग होगा 30 पिक्सल का, बॉर्डर रेडियस होगा कितना, 5 पिक्सल। और यहाँ पे सिंपली h1 को भी स्टाइल कर देते हैं, h1, इसका कलर होगा वार, वारसी कलर होगा। और यहाँ पे text align center, font size होगा इसका कितना, 27 पिक्सल का रखते हैं। रिफ्रेश करेंगे तो कुछ इस तरीके के यहाँ पे हमको आउटपुट मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का आउटपुट, यहाँ पे इसका विड्थ दे देते हैं हम लोग कुछ, विड्थ 400 पिक्सल। रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ कुछ इस तरीके का है, ठीक है। और यहाँ पे जो है हम लोग क्या करते हैं, यहाँ जो हम लोग का फॉर्म है उसको थोड़ा स्टाइल कर देते हैं। फॉर्म इसका पोजीशन करते हैं रिलेटिव, विड्थ करते हैं 300 पिक्सल का, हाइट भी कर देते हैं 300 पिक्सल, बॉर्डर कर देते हैं 2 पिक्सल, डैश्ड वारसी। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का मिलने वाला हम लोग को। ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, ठीक है। तो बड़ा हो गया उसका हाइट थोड़ा कम कर देते हैं, हाइट कर देते हैं 200 पिक्सल। और इसका जो मार्जिन है वो ऑटो कर देते हैं ताकि एकदम सेंटर में आ जाए। तो यहाँ एकदम अभी परफेक्ट दिख रहा है। पर यहाँ पे इसका जो मार्जिन है, पर यहाँ पे इसको और 170 कर देते हैं। और यहाँ पे इसका मार्जिन थोड़ा कर देते हैं ऊपर से, मार्जिन टॉप 30 पिक्सल। तो यहाँ पे एकदम नहीं आया है, तो यहाँ पे मार्जिन छोड़ के पैडिंग करते हैं, पैडिंग टॉप 30 पिक्सल। तो यहाँ ये इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि हमको यहाँ ना देखे ना, इसको यहाँ देना है। मार्जिन टॉप 30 पिक्सल कर दिए हैं, एकदम परफेक्ट। देखिए यहाँ पे नीचे आ गया, ठीक है। और यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए, यहाँ जो है ना हम लोग इनपुट पे काम करें, ठीक है। तो डॉट इनपुट को पहले एक्सेस करते हैं और इसका एक विड्थ और हाइट दे देते हैं। विड्थ कितना दे, विड्थ हम सेम इसी का जैसा देंगे, विड्थ 300 पिक्सल और हाइट देंगे 170 पिक्सल। इसका हम लोग कलर, इसका ओपासिटी एकदम जीरो कर देते हैं, ओपासिटी 0। अभी क्या कहते हैं दिखेगा नहीं, ठीक है, लेकिन दिखेगा नहीं पर जैसे हम क्लिक करें इस पर देखिए यहाँ पे काम कर रहा है, मतलब हमको इसी तरीके का इनपुट चाहिए था ताकि वो दिखे नहीं पर काम करे। और यहाँ पे इसका एक बॉर्डर रेडियस दे देते हैं और इसको कर्सर पॉइंटर कर देते हैं ताकि हम लोग को जो हैंड जैसा साइन मिले, कर्सर पॉइंटर। यहाँ पे रिफ्रेश किए हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके का है, देखिए एकदम परफेक्ट। अब क्या करना है हम लोग को ये कि हम लोग को यहाँ पे ना और सब सामान डालना है। वो क्या, यहाँ पे एक इमेज डालेंगे पहले, IMG image, और इसका सोर्स नहीं डालना हम लोग को, सोर्स एकदम ब्लैंक रखना है, ठीक है। और यहाँ पे इसको हम लोग एक ID दे देते हैं IMG करके, और इसके ऊपर एक डिव बनाते हैं, डिव क्लास लोगो। इसके अंदर सिंपल एक इमेज डालेंगे, IMG image class L SRC upload.svg करके।
upload.svg। तो यहाँ कुछ इस तरीके का दिखने वाला है और यहाँ इसके नीचे डालना है सिंपल सा एक इमेज जो कि होगा browse your files to upload. Refresh करके देखते हैं तो यहाँ कुछ इस तरीके का मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ क्या करता है, हमारा जो डॉट लोगो है, डॉट लोगो उसको डिस्प्ले करेंगे flex, justify content center, justify content center, और यहाँ पे फ्लेक्स डायरेक्शन होगा कॉलम, और पोजीशन करेंगे पूरा का पूरा एब्सोल्यूट, और टॉप से 50% खिसका देते हैं, लेफ्ट से 50%, ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट -50%, -50%, ताकि एकदम सेंटर में आ जाएगी। तो देखते हैं भी आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का आ रहा है, ठीक है। पर यहाँ ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है, तो उसके लिए क्या करते हैं, पहले हमारा जो डॉट एस मतलब हमारा जो इमेज है डॉट एल उसको एक्सेस करेंगे पहले, डॉट एल, इसका विड्थ रखते हैं 100 पिक्सल, हाइट रखते हैं 100 पिक्सल का, और डॉट लोगो है उसका एक विड्थ रख देते हैं, विड्थ 300 पिक्सल शायद, देख लेते ऊपर जाके 300 पिक्सल सही है। ये रिफ्रेश, तो यहाँ कुछ इस तरीके का आ रहा है, ठीक है। Dot logo align item center करना है इसको, अलाइन आइटम सेंटर। अभी रिफ्रेश करें तो एकदम सेंटर में आ जाना चाहिए जहाँ तक मुझे लगता है। देखिए एकदम सेंटर में आएगा, ठीक है। इस पी का जो कलर है हमारा पैराग्राफ है उसका भी कलर चेंज कर देते हैं, पैराग्राफ कलर वार सी। तो यहाँ ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है, एकदम देखने में परफेक्ट है। अब क्या करना, नीचे एक बटन चाहूँ तो मैं बना सकता हूँ और नहीं भी तो मैं बना ही देता हूँ फिर भी। तो यहाँ पे एक बटन बना देते हैं, बटन इसका क्या रखें, upload button, width 100%, border radius, background var c, font family Poppins. देखते हैं तो यहाँ कुछ इस तरीके का आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे इसको मार्जिन देना होगा ऊपर से, margin top 10-20 pixel, border देना है नन, आउटलाइन देना है नन, और एक हाइट दे देते हैं, वो हाइट कितना होगा 50 पिक्सल का, और कलर होगा वाइट।
रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ कुछ इस तरीके का आउटपुट मिल रहा है, एकदम आउटपुट एकदम परफेक्ट जो कि हम लोग को चाहिए था, ठीक है। अब क्या करना है, हम लोग का ये फॉर्म एकदम बन गया है, ठीक। अब फॉर्म में एक काम करना है, अब JavaScript ऐड करना है सिंपली। क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग का जो इनपुट है पी, पहले इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, फंक्शन स्क्रिप्ट में गए तो यहाँ पे पहले लिखना है हम लोग को फंक्शन पी, और इसमें क्या था हम लोग का डाला हुआ आर्ग्यूमेंट था वो था इवेंट। यहाँ पे इवेंट्स एक्सेस किए और यहाँ पे इसको करते हैं बंद, और यहाँ पे सबको हम लोग धराधर जो है सारा सारा आइटम को पहले सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो पहले मैं डॉक्यूमेंट डॉट करता हूँ, document dot get element by ID। पहले तो हम लोग का सबसे पहले क्या करना है, हम लोग का जो ये इमेज है, कहाँ गया हम लोग का इमेज, जिसमें हम लोग जो Image preview कराएंगे वो इस जगह पे कराएंगे। डॉट यहाँ पे आईडी, इमेज का जो आईडी है ना इस जगह पे, तो उसको पहले एक्सेस कर लेते हैं। थोड़ा स्टाइल दे देते हैं इसको, इमेज विड्थ करते हैं इसका 300 पिक्सल, हाइट रखते हैं 170 पिक्सल का, बॉर्डर रेडियस 5 पिक्सल का, और इसका पोजीशन होगा एब्सोल्यूट टॉप 0, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस तरीके का वो दिखने वाला है, पर यहाँ पे अगर रिफ्रेश करें तो यहाँ पे कुछ खास आउटपुट मिलेगा नहीं, ठीक है। तो इसको डिस्प्ले कर देते हैं नन, ताकि हम लोग को दिखे नहीं ये। और यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले इसको सिलेक्ट कर लेते हैं इमेज करके, image dot style dot display equals to block। मतलब हम लोग क्या करें, जो हम लोग का पहले तो हम लोग उसको हाइड करके रखें, ठीक है, बाय डिफॉल्ट उसको हाइड करके रखें। जैसे ये फंक्शन चले तो उसके बाद हम लोग उसको ब्लॉक कर देंगे, तो उसको डिस्प्ले करा देंगे, ठीक है। और डिस्प्ले कराने के बाद क्या करेंगे, और एक काम करेंगे वो ये कि हम लोग का ये जो आइटम सब है इसके अंदर जो ये आइकॉन है और ये जो पैराग्राफ टैग है ना, इसको भी हटा देंगे, इसको रिमूव कर देंगे। तो रिमूव करने के लिए फिर से इसको सिलेक्ट करते हैं, document dot get element by ID, उसका हम लोग नाम क्या रखे थे, डॉट लोगो करके, यहाँ पे आईडी दे देते हैं इसको, ID LO करके, और यहाँ पे इसको एक्सेस किए LO से, dot style dot display equals to none। अगर अभी रिफ्रेश करें तो कुछ हमको आउटपुट तो मिलना चाहिए। तो यहाँ पे इसको रिफ्रेश करते हैं, इसको सिलेक्ट किए, इसको सिलेक्ट किए, देखिए वो एकदम पीछे वाला गायब हो गया जो कि हम लोग चाहते थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, अब सिंपली करना है हम लोग को एक फंक्शन बनाना है, एक ऑब्जेक्ट बनाना है रीडर नाम का, var reader, ये वेरिएबल है हम लोग का, इसमें एक न्यू फाइल रीडर। अब यहाँ करना है reader dot load, REA reader dot on load। जैसे लोड हो जाए तो एक फंक्शन चलाएंगे, reader dot onload, यहाँ पे एक आउटपुट निकालते हैं हम लोग, एक वेरिएबल बनाएंगे आउटपुट नाम का, डॉट आउटपुट आउट नाम का एक वेरिएबल बनाए, और यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, इक्वल्स टू देखिए document dot get element by ID। अब यहाँ पे इस इमेज को सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे हम लोग को दिखाना है अपने इमेज को, तो यहाँ पे इमेज को सिलेक्ट कर लिए हैं। अब यहाँ देखिए क्या करना है, अब यहाँ पे आउटपुट डॉट SRC, मतलब यहाँ पे आउट हम लोग का आउटपुट नहीं, यहाँ पे आउट होगा, तो इसको सिलेक्ट किए, मतलब इमेज को सिलेक्ट किए, इमेज में एक सोर्स डालेंगे, ठीक है, source equals to reader dot result, और इसको किए बंद। वो यहाँ पे इसको नहीं करना चाहिए तो बाय डिफॉल्ट यहीं पे बंद है, ठीक है। अब हम लोग इतना कर लिया, हम लोग को लास्ट एक लाइन लिखना है वो ये कि reader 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 dot read as data URL, और यहाँ लिखना event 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 dot target target dot files। अब हम लोग का काम एकदम 100% कंप्लीट हो चुका है। अब देखते हैं हम लोग का काम एकदम चल रहा है कि नहीं अच्छे से। यहाँ पे क्लिक किए, यहाँ पे इसको क्लिक किए, देखिए यहाँ पे यूट्यूब लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। अब दूसरा पे क्लिक किए, वन पे क्लिक किए, यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो इसका इमेज है ना वो ठीक ही तो आ रहा है, पर यहाँ पे इसका जो इमेज का थोड़ा और स्टाइल करेंगे, इसका हाइट कर देते हैं कितना, उतना ही रहने देते हैं। यहाँ पे इसका जो ऑब्जेक्ट फिट है उसे चेंज कर देते हैं, ऑब्जेक्ट फिट कंटेन। पेज को किए रिफ्रेश, यहाँ पे इस पर क्लिक किए 1.png, इस पर क्लिक किए y.jpg। अगर हम यहाँ पे कोई SVG image select किए, जैसे कि ये l.svg है, तो ये भी हम लोग को शो होगा, देखिए। और यहाँ पे कोई और कर दे तो भी ये सिलेक्ट, तो भी ये नहीं दिखेगा, ठीक है, अगर HTML5 कर दिए। और एक बात और कि अगर आप सिर्फ इमेज को सिलेक्ट करा रहे थे, यहाँ पे जो आपको फाइल इनपुट में ना आप एक एक्सेप्ट करके एक मेथड, एक्सेप्ट करके एक एट्रीब्यूट उसको दे दीजिएगा, IMAGE image. Refresh किए तो यहाँ पे वो, अगर आप फ़ोन में ऐसे देखेंगे तो यहाँ पे फ़ोन में जो वो इमेज वाला, अगर आप फ़ोन में देखेंगे एक्सेप्ट इमेज करने के बाद वो जो आपको कोई भी और फाइल्स नहीं सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, सिर्फ इमेज फाइल इससे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं ऐसा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद है, वीडियो पसंद प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। और पूरा का पूरा SOURCE code description में आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।